जय श्री कृष्णा। Jyotish ek divya prakash channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे पंचांग क्या होता है। पंचांग का शाब्दिक अर्थ है पांच अंगों वाला। पंचांग में वार, तिथि, नक्षत्र, करण और योग, इन पांचों चीज़ों का उल्लेख किया जाता है। किसी निश्चित समय को व्यक्त करने के लिए इन पांचों का होना अत्यंत आवश्यक होता है। पंचांग के माध्यम से भविष्य में आने वाले त्योहारों की तिथि, घटनाएं, शुभ मुहूर्त, विवाह योग, सूर्य उदय, सूर्यास्त, साथ ही चंद्र उदय, चंद्रास्त एवं ग्रहण संबंधी जानकारी हमें पंचांग के माध्यम से ही ज्ञात हो पाती है। पंचांग का ज्योतिष शास्त्र में भी बड़ा ही उपयोग रहता है। पंचांग भारतीय काल दर्शक है। समय की गणना के लिए सबसे पुरानी पद्धति है। पंचांग का उपयोग सभी मांगलिक कार्यों में किया जाता है। पंचांग के माध्यम से ही तिथि, नक्षत्र और दिनमान का ज्ञान होता है। इसके साथ ही कौन सी राशि में कौन सा ग्रह भ्रमण कर रहा है या आने वाला है, उसकी जानकारी भी हमें पंचांग के माध्यम से मिलती है। अगली जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।